देश की जनता को बड़ा तौफा देते हुए मोदी क्याबिनेट ने करतारपुर साहिब कॉरिडोर के निर्मान का फैसला लिया जुसकी नीव पंजाब के गुर्दासपुर में उप मुख्यमंत्री वेंकाया नाइडू के उपस्थिती में रखी गई इस दोरान मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंग भी मौजूद रहे नीव पत्थर समहरों के बाद जनता को संबोधत करते हुए पाक आर्मी चीफ के खिलाफ कैप्टन अमरिंदर सिंग का खून खौल उठा उन्होंने अपने जीवन के उन दिनों को याद किया जब वो फौज में रहते हुए देश की सेवा कर रहे थे कैप्टन अमरिंदर ने कहा कि भारतिय फौज में वो पाक आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा से दस साल सीनिर है उन्होंने बाजवा से सवाल किया कि फौजी को कौन सिखाता है निर्दोष और मासूमों की हत्या करें जवानों को गोली मारना कौन सिखाता है कि पठान को टेर बेस और दीना नगर पर हमला करवा दो निरंकारी सत्संग पर ग्रेनेट फेके गए ये बाजवा को कौन सिखा रहा है सत्संग करने वाले मासूमों का क्या कसूर था शर्मानी चाहिए बाजवा को, ये बुजदिली है मैं सिख धर्म का हूँ, लेकिन पंजाब के प्रती मेरा फर्ज भी है इसलिए मैं 28 नवंबर को पाकिस्तान नहीं जा रहा हूँ पंजाब कई सालों तक आतंगवाद की आग में जलता रहा पंजाब में आतंगवादी कारवाई, ISI कराती है जो पाक आर्मी के साथ काम करती है किसी नहीं दसे है कि तुझी पठान कोट में अपने बाढ़के है थे, लोगानों वेते मार देओ, दीना नगर विच मार देओ या इस्टी अम्रत सर्थे पिंड विच मेरे लोग अपना कीस्तिन कर रहे ने, सवेरे उते बैठे ने कमर बाजवा पर हमला बोलने के अलावा, मुख्यमंत्री कैप्टिन अमरिंदर सिंग ने एक और एलान किया, जिसमें पाकिस्तान जाने की इच्छा जताई, वो भी तब जब पाक की नापाक हरकतें बंध होगी करतारपुर कॉरिडोर शुरू होने पर पहले ही दिन, पहले जथे के साथ करतारपुर जाने का एलान किया इक पासे मैं सिख यह, मेरा दिल चोन है कि मैं जामा अपने गुरू पहले पादशाही दे, स्टाती दे ओपर, ठोड़ा खाल, मेरा दिल नी बन दा कि मैं उत्थे जामा, पर दूजिये पासे मैं मुक्वंतरी भी हैं पंजाब दा, और पंजाब दी रक्षां और पंजाब पंजाब नो कमजोर करन दी सोच रेने ता जदो ताइं मेरेच खून है और जदो ताइं मेरेच को ताकत है मैं उसे पूर ये ना रिखलाब बरतूँगा मैं तहनू आज दास्तन है बतादे कि अपने इतने करारे प्रहार से कैप्टेन अमरिंदर ने केंद्री मंतरी हरसिमरत कौर और कैबिनेट मंतरी नवजोत सिंग सिध्धू को मुश्किल में जरूर डाल दिया है क्योंकि सिध्धू तो पहले ही शिला नयास कारिक्रम में शामिल होने का एलान कर चुके हैं वहीं हरसिमरत कौर भी पाकिस्तान जाने की तयारी में है